आज हम pancake बनाएँगे। कभी आपको थोड़ा सा भूख लगे, हल्का फुल्का भूख लगे तो इसको आप झटपट बना के खा सकते हैं। सिंपल तरीके से बनाएँगे, घर में जो सामान है उसी के साथ बनाएँगे, एकदम आसान तरीके से। इस रेसिपी को बनाने में आपको 10 से 15 मिनट लगेंगे, इससे ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा। चलिए बनाते हैं एकदम आसान तरीके से। यहाँ पर एक बर्तन में एक अंडा लेंगे। अंडा डालना इसमें बिल्कुल ऑप्शनल है, अगर आप अंडा नहीं खाते हैं तो बिना अंडा के बनाएं। इसके बाद इसमें एक चुटकी नमक डालेंगे और एक चौथाई चम्मच यहाँ पर चीनी डालेंगे। चीनी और नमक के साथ अंडे को अच्छे से फेंट लेंगे। अंडा फेंटना ज़रूरी होता है इस रेसिपी को बनाने में। आप जितना अच्छे से अंडा फेंटेंगे आपका जो केक है उतना ही फ्लफी बनेगा, सॉफ्ट बनेगा। तो अंडे को थोड़ी देर के लिए अच्छे से फेंट लें। इसके बाद हम क्या करेंगे, इसमें आधा कप दूध डालेंगे। यहाँ हम चार से पाँच pancake बना रहे हैं। तो आधा कप दूध डालें, एक अंडा लें, दूध को अंडे के साथ अच्छे से मिला लें। तो मैं इसको थोड़ी देर इसको दूध के साथ भी फेंट लूँगी। उसके बाद इसमें हम बाकी की चीज़ें डालेंगे। दूध और अंडा को दो मिनट के लिए फेंट लें। अगर आप टाइम देखकर फेंटना चाहते हैं तो दो मिनट में अच्छे से मिल जाता है ये। उसके बाद इसमें ऐसे चम्मच से मैदा डालेंगे। तो मैदा एक साथ नहीं डालना आपको, धीरे धीरे करके डालना है। पहले दो चम्मच डालें, उसको अच्छे से मिला लें। उसके बाद कंसिस्टेंसी चेक करें, उसके बाद फिर से मैदा डालें। तो यहाँ पर मैंने दो चम्मच डाला है, इसको अच्छे से मिक्स करेंगे। कोशिश करें लम्स नहीं होना चाहिए। तो अच्छे से मिलाएं थोड़ा थोड़ा करके। एक साथ मैदा डाल देंगे तो मिलाने में आपको दिक्कत आएगी, मैदा का लम्स बनना शुरू हो जाएगा। इसीलिए मैदा दो बार तीन बार करके डालें, थोड़ा थोड़ा करके। तो यहाँ पर ये पतला बहुत है तो इसमें थोड़ा मैदा और लगेगा। दो चम्मच मैदा मैं और डालूँगी। एक अंडे के लिए आधा कप दूध और चार चम्मच मैदा लगेगा। ये नाप है आपका। मैदा डाल के अच्छे से मिक्स करेंगे। इसके बाद यहाँ पर आप घोल का कंसिस्टेंसी देखिए, इसको अच्छे से फेंट लेंगे दो मिनट के लिए। यहाँ पर आप चाहे तो थोड़ा सा बेकिंग पाउडर, बेकिंग सोडा ये सब थोड़ा थोड़ा करके डाल सकते हैं, एक चौथाई चम्मच करके डाल सकते हैं। मैंने इसको ऐसे ही बनाया है। इसको बस अच्छे से फेंटना है, आपका जो केक है फूल जाएगा, सॉफ्ट हो जाएगा। चलिए फटाफट से बनाते हैं। तवा गरम करेंगे। तवा को अच्छे से गर्म कर लें। अगर आपके पास नॉन स्टिकी तवा नहीं है तो तवा के ऊपर इस तरीके से हल्का हल्का बटर लगा दें, इससे केक चिपकेगा नहीं। तवा अगर नॉन स्टिकी है तो बिना बटर का भी बन जाता है, नहीं चिपकता है। उसके बाद ऐसे स्पून से उठाना है और छोटे छोटे करके बनाना है, एक जगह ही रखना है, ये अपने आप स्प्रेड हो जाएगा तवे के ऊपर। ये देखिए, तो कंसिस्टेंसी आपको ऐसे ही रखना है मैदे का। अगर गाढ़ा लग रहा है तो थोड़ा सा दूध और डाल दें, और अगर पतला लग रहा है तो थोड़ा सा मैदा और डाल दें और उसको फिर से अच्छे से मिक्स कर लें। यहाँ पर मेरा तवा थोड़ा सा बड़ा है तो मैं यहाँ पर दो से तीन केक एक साथ बना रही हूँ। अगर तवा छोटा है तो एक एक करके बनाएं। बस आपस में इसको चिपकना नहीं चाहिए, इसका ध्यान रखना है। थोड़ी देर बाद इसको इस तरीके से पलट देंगे। कुछ सेकेंड में ही ये एक साइड से पक जाता है, उसके बाद पलट के दूसरे साइड से सेक लेंगे। अगर आपको यहाँ पर लगता है कि नहीं पका है तो फिर से इसको पलट के दूसरे साइड से सेक लें।
एक pancake को बनने में तीन से चार मिनट लगता है। आँच को मीडियम पर करके रखें और दोनों साइड से अच्छे से सेक लें। कच्चा नहीं रहना चाहिए, बस इसका ध्यान रखना है। दोनों साइड से अच्छे से पका लेना है। यहाँ पर हमारा सॉफ्ट और बहुत ही फुला फुला सा केक बन के तैयार है, बिना किसी मेहनत के, है ना। बहुत ही आसान केक बनाना। अगर आपको कभी बहुत ही जल्दी नाश्ता बनाने का तो आप इसको झटपट से बना के खा सकते हैं। एकदम से आसान से। अंडा सभी के पास रहता है, मैदा सभी के पास रहता है। इस रेसिपी को एक बार आप मेरे तरीके से ट्राई कीजिएगा, बिना सोडा और बिना बेकिंग पाउडर का भी बहुत ही अच्छा बनता है। यहाँ पर मैंने इसी तरीके से सभी केक को बना लिया है। अब इसको मैं निकाल लूँगी और फिर से आपको इसमें कुछ भी बटर या घी लगाने का ज़रूरत नहीं है। ऐसे ही तवे में जो दूसरा pancake आराम से बना सकते हैं। तो इसको मैं निकाल लूँगी, इसके बाद इसमें दूसरा डालूँगी। केक को अगर आपको मीठा करके खाना है तो आप इसमें थोड़ा सा चीनी ज़्यादा डाल सकते हैं, इससे केक मीठा हो जाएगा और आप उसको ऐसे ही खा सकते हैं। लेकिन मैंने इस केक को थोड़ा सा अलग तरीके से खाया है। तो यहाँ पर इसी तरीके से मैंने सभी बना लिया है। चलिए अब मैं दिखाते हैं कि इसको मैं सर्व कैसे करते हैं। तो ऐसे प्लेट में लेना है, उसके बाद इसके ऊपर से ये चॉकलेट सिरप डालना है इस तरीके से। देखिए मैं कैसे डाल रही हूँ। और उसके बाद इसको हल्का सा ऐसे स्प्रेड कर देंगे। उसके बाद ऊपर से दूसरा जो केक का पीस है वो डालेंगे। फिर एक बार ऊपर से ऐसे सिरप डालेंगे, बिल्कुल ये डोरा केक जैसे दिखेगा। तो इस तरीके से भी आप खा सकते हैं, लेकिन अगर आपके पास चॉकलेट सिरप नहीं है तो आप इसको चीनी डाल दें और चीनी के साथ मीठा हो जाएगा, वैसे भी खा सकते हैं। ये सिंपल और इजी केक की रेसिपी आपको कैसे लगी हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं। बस आपका खास बात ध्यान यही रखना है कि इसको अच्छे से आपको फेंटना है, जिससे आपका केक सॉफ्ट बनेगा। और अगर आप फेंटना नहीं चाहते इसमें थोड़ा सा बेकिंग सोडा या बेकिंग पाउडर डाल दें, आपका केक सॉफ्ट हो जाएगा। बस इसमें और कुछ नहीं करना है। मैं यहाँ पर थोड़ा सा और चॉकलेट सिरप ऐसे डाल देती हूँ, थोड़ा सा डेकोरेट करना तो बनता है। ये हमारा बहुत ही सॉफ्ट फ्लफी केक बन के तैयार है। अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आता है तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें और हमें कमेंट ज़रूर करें कि आपका केक कैसा बना था।